हestly friends, कैसे हैं आप सभ आशा करती हैं आप सब स्वास्त और मस्त होंगे हम लोग भी वह सर्वाइब करेंट सवागत mm अपने यूटूब चैनल प्रेम निता व्लागा ब्लोग स्वार्मानिता इस वीडियो में आप सभी सवागत करती हूं तो आगे वीडियो में बने रहेए औ वीडियो पसंद आये, तो वीडियो को लाइक करिये गा और अपने फेमली फ्रेंस में सेयर करिये अर जो भाईㅏ-बहन मेरे candles मेरे प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दीजीएगा और हमीं सपोर्ड करें सस्क्राइब करके तो चले बीडियो में बने रही है आपनों ये सुबा सुबा का टाइम का वीडियो है घर का सारा काम हूचुका है उसके बाद मैं कर रही हूँ सिलाई क्योंकि बहुत सारा बिलोज भी है देना है मेला है हमारे यहां चोगदा तारिक से मेला स्टार्ट हो जायए गया तो देना भी है जल्दी जल्दी इसलिए ना सुबा से इसला ही करने लग गई हूं और उसके बाद फिर एक बिलोज इला चुका है मेरा और मा जा रही हूं अभी मैं तोड़ी हूँ बटकर, आप लोग देख सकते हैं, यह देखिए, और इसका फिर मैं बनाऊंगी सबजी, घल जा करके, आप लोग बताइए कौन-कौन खाते हैं इसका सबजी, बटकर का, त्योर बटकर का सबजी, और हम लोग तो बहुत खाते हैं, और बहुत टेस् त्योरा भाजी आप लोग देख सकते हैं, फ्रेंड्स, और इसमें अभी तोड़ूंगी भाजी, त्योरा भाजी, सबजी के लिए, और बटकर तो तोड़ चुकी हूँ, और भाजी तोड़ूंगी अभी इसमें का, और यह मामा जी लोग का खेत है, उसमें से सारा खाई हूँ, तोड़ करके ऐसे इसको खा सकते हैं, यह पानी चालू हो चुका है, फ्रेंड्स, और गेहूं में पानी डाल रहे हैं भी, खेत को पला रहे हैं, यह मिस्टर जी बैठे हैं, इधर इस वार पाइप कोई कठा कर रहे हैं, और यह देखिए, पाइप चल भी रहे हैं, इस साइड का पल चुका है, अब पाइप को ना दूसरे साइड ले जा रहे हैं, मिस्टर जी, उधर साइड का पलाना है, तो उधर ले जाएंगे, अभी, हलो प्रेंड्स, मैं यह खेत स्यानेक बाद नहा कर क्या आ गई हूँ, और अभी बनाऊंगी मैं सब्जी तिमरा भाजी और बटकर जो लाई होना उसको भी बनाऊंगी, तो मैं आए यह आग जला ली हूँ, जब तक आग जल जाए अच्छे से, तब तक बाकी आप लोग देख सकते हैं, इधर अभी रेडी हो चुका है सब समान, और उसको बनाऊंगी, और यह आग भी जल गया है मेरा जला ली हूँ, और सां में मिस्टर जी भी है, वो भी वापस केस से, और आग जला चुके हूँ फ्रेंस, अब इसमें नामा डाल देती हूँ, कडाही को रख दी हूँ, उसमें डाल रही हूँ, एक लोटा पानी डाल दी हूँ, और यह तियोरा भाजी को नहीं काट करक इसे इसे बहुत सारे लोग भाजी को गहां तो और इसमे डाल रहे हूं भाटा इसके बात फिर इसमें डाल देती हूं थोड़ा सा चना डाल भिगा करके रखी चना डाल डालने इसना बहुत बढ़ी अदिकतब है भाजी और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है निकाल करके और इसको ना ढग देती हूं आप 10-15 मिनट अच्छे से पक जाए उसके बाद फिर इसमें डालूंगी मैं टमाटर और हरी मिर्ची और टमाटर में मैं पिछकी टमाटर डालूंगी उधर भाजी भर रहना तब तक मैधर ना बटकर को छील लेती हूं बटकर आलू सेमी की भी सबजी बनाना है तो उसका भी तया देता है नमक नमक डाल दी हूंगा arts और उसके बाद फिर उसमें डाल देती हूं हल्दी थोड़ा सा और हट डालने से लूक अच्छा आता है सही कि तो बहुत अच्छा दिखते हैं और यह दिखके हो भी गया है उसके बाद भाजी पूरा 20 मिनट और पका लिए थे टमाटा डाल करके तो लगभग 40 मिनटे पक चुका है भाजी इसको और सा टाइम लगता है पकनी में और भाजी पूरा पक चुका है अब इसको निकाल लेते ह हैं और इसमें मैं भाजी का लगाऊंगी च्छों का तो इसमें डाल लेती हैं तेल जो यह सखी मीर्ची sugar 3 तील गरम हो चुक्ए है और उसमें डाल रही हुए लसुन को डाल करणा देख यह सुखी मीर्ची तोड़ा से हो जाँ उसके त्यूंस को देखोगें यह तो दोड़ा साविका त्यूंस तो तुरंद रेतील भी पूरा चिटक चुका है उसके बाद एक खोड़ा सा हो गया है इसका कलर जैन जब इसमें बड डालना है भाजी को तरका रेडी अब इसमें डाल दिये भाजी को अब यह बाजी की सब्जी बन चुकी है अब इसमें डाल देते हैं और बनाओंगी अफी मैं सेमी यालू बटकर और दूसरा कड़ाही चड़ाय अड़ी है वह भी हो गया है गरम इसमें डाल देते हैं तेल और इधर मिस्टर जी दे रहे हैं कुछ खाने के लिए खारे देतो और यह प्याज है प्याज को डाल देती है इसमें जीरव अगर नही डाल जीर होता है फोरण में और यह हो चुकर है फोरण और उसके बाद फिर इसमें डाल देते हैं यह बटकर को छिल कर करके रखी थी उसको क्योंकि इसको न थोड़ा सा फ्राई करना रहता है हलका सा इसलिए और यह हो गया है बटकर थोड़ा सा ढग देते हैं क्योंकि छटकता पहुंद था यह भी फुटता है तो और उसके बाद फिर इसमें डालना है सेमी को सेमी धोगर के रख ली हूँ यह दखे। आप लोग देख सकते हैं और इसको डाल देती हूं उसके बाद फिर ये आलू को भी दोगर के डाल देती हूं इसी में और ये भाटा पचाई थी भाची में डाली थी उसमें काधा भाटा को इसको भी डाल देती हूं इसी में और गाउं से तो अभी इसी तरह का सब्जी कोबी रहता है तो मेरे पास गोभी नहीं तत Okay speaking और तलिवाल साबचेस highly बनता है और यहरी मीर्ची और यह फळणया मिसिमे की बने उस डल पिश लेती हूं तो मिक्सी डाल डी जेए ईसमें डाल लेती हूँ टमाटर पीछकी टमाटर और पहरा टमाटर दोनों अधा है डाल से नमक, 1.5 चंद माझ अर यह हल्दी पावडर 1 चंद माझ वोड़ाय और अच्छे से फिर मिक्स कर लेते हैं ले GET दौनी इसे दमाटर जल्दी ग जादा है, इसलिए टमाटर ढालते हैं, अबल में बते हैं इसे ध surviving है अनल फ carbon?? आर 5 मिन बाद लाट बहुत नमक कुट आलते हैं पाँच मिनद घी चुका है और इसमें मीर्ची और धनिया पिस्स करें रखें रहे हैं और पानी भी एट कर देते हैं इसी टाइम पे और पूरा अच्छे से मिक्स करके इसको ढग देते हैं ढग करके इसको 10-15 मिनट के आसपास पकाना है ताकि अच्छे से सब्जी हो जाए और यह आप लोग देख सकते हैं सब्जी कलू कैसा दिख रहा है और इसका खुजबू फर्धनिया को जासे बहुत ही बड़ी हाता है निकल करके और आप लोग नहीं खाये होंगे उन लोग देखेगा ट्राइकर के फर्धनिया उसका टेस्ट और खुजबू बहुत ही अच्छा आता है और यह रेडी हो गया है सब्जी मेरा बन करके बटकल आलू सेमी की और भाजी भी बन चुके है और अब हम लोग खाएंगे खाना यह खाना निकालती हुँ मैं पाउनी तभी इसकुल गई है और इसी तह अपने दादी के पार है दादी के पास है और माँ खाना निकाल लेती हूं मेरे लिए और मिस्टर जी के लिए पाउनी तो टाइम में आएगी तीन बजी तक और इधर हो गया है सबजी बन करके रेडी देख लिजे कितना मास तो दीक रहा है जितना अच्छा दीक भी रहना उतना अच्छा टेश्टी लगता भी है और जो लोग खाते हैं उनको पता भी है और जो नहीं खाते हैं उन लोग एक बाट राई करके जरूर देखिएगा आप लोग भी आजाईए खाने के लिए तो आसा करती हूं फ्रेंज्स आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लिजेगा और हमारे चैनल को सस्क्राइब कर दीजेगा और मिलते हैं अगली वीडियो में